ये है दिल्ली दर्पण।
नमस्कार साथियों, मैं हूं चरण सिंह राजपूत और आप देख रहे हैं delhi darpan tv. आज हम बात करेंगे जॉब पोर्टल और ठगी कंपनियों की, उन फर्जी कंपनियों की जो आज के बेरोजगार युवा हैं उन्हें तरह तरह के हथकंडे अपनाकर ठग रही हैं। जी हाँ, देश की राजधानी दिल्ली में ऐसी कई फर्जी कंपनियां हैं जो जॉब पोर्टल से युवाओं के बायोडाटा उठाती हैं और उनसे दस्तावेज मंगा लेती हैं और किसी ना किसी बहाने से उनसे ठगी करती हैं। एक बड़ा मामला आया है शाहदरा के कृष्णा नगर से। हार्दिक अरोड़ा नाम की 24 साल की युवा, उनका एक बायोडाटा जॉब पोर्टल से किसी फर्जी कंपनी ने उठाया और उनसे 64,000 की ठगी कर ली गई। ऑनलाइन दस्तावेज मंगाए और किसी ना किसी बहाने से उनसे पैसे मंगाए। 64,000 की ठगी के बाद में एक मामला आया है बुराड़ी से। बुराड़ी में सुमित सिंह एक युवा हैं, उनसे ठगी की गई है 1,37,000 की। तो ऐसे में प्रश्न ये उठता है, जब मीडिया में और विभिन्न माध्यमों से सरकारें भी देश में एक जागरूकता अभियान चल रहा है कि ठगी कंपनियां इस तरह से ठगी करती हैं, तो लोग इन ठगी कंपनियों के झांसे में, इन फर्जी कंपनियों के झांसे में आ कैसे जाते हैं। दरअसल आदमी का जो स्वभाव है कच्चे लालच का, वो कच्चा लालच आदमी को मार लेता है। और ऐसे मामले में देखा गया है कि इस तरह के युवा ऐसे मामले में अपने अभिभावकों को भी नहीं बताते हैं। और ये कहा जाए, जब खुद युवा बेरोजगार है तो ये जो ठगी की जा रही है, ये जो पैसे लिए जा रहे हैं, ये कहीं ना कहीं अभिभावकों के हैं। जो अभिभावक अपने खर्चे कम करके, पेट काट के और कर्जा लेकर बच्चों को पढ़ाते हैं, उनसे ऐसे में यदि उन्हीं के बच्चे फर्जी कंपनियों के झांसे में आकर उसी पैसों को उन फर्जी कंपनियों से ठगी करा लेते हैं तो निश्चित रूप से पूरे परिवार पर इसका असर पड़ता है। तो ऐसे में ये प्रश्न उठता है कि इन फर्जी कंपनियों से, इन ठगी कंपनियों से बचा कैसे जाए। तो साथियों, अक्सर देखा जाता है कि इस तरह की कंपनियां एक तरह से मोटा लालच देती हैं और लोग उस मोटे लालच में आ जाते हैं। आप ये समझ लीजिए कि जो कंपनी आपसे पैसे मांग रही है वो आपको कैसे रोजगार देगी। जो कंपनी आपसे मिल नहीं सकते हैं, जिसके मैनेजर, जिनका स्टाफ, वो आपको कैसे रोजगार देगी। यदि कहीं पर रोजगार आपको पाना है तो पहले वहाँ का ऑफिस देखिए, वहाँ का स्टाफ देखिए, वहाँ के सोर्स देखिए कि ऑफिस चल कैसे रहा है। यदि ऑनलाइन सब कुछ चल रहा है तो समझ लीजिए कहीं ना कहीं मामला गड़बड़ है। तो आज की बेरोजगारी में यदि मानसिक रूप से ये बेरोजगार युवा है, वो कहीं ना कहीं एक तरह से मानसिक रूप से, शारीरिक रूप से कहीं ना कहीं परेशान हैं और ऐसे में यदि इस तरह की फर्जी कंपनियां इन युवाओं को ठगेगी तो निश्चित रूप से समाज पर इसका दुष्प्रभाव पड़ेगा। और अक्सर देखा गया है कि जब बेरोजगार युवा चारों ओर से परेशान हो जाता है तो कहीं ना कहीं वो अपराध की दलदल में धंसता जाता है। तो इस तरह से राजधानी में ऐसे में सरकार, पुलिस प्रशासन का भी कर्तव्य बनता है कि इस फर्जी कंपनियों से सख्ती से निपटा जाए और विशेष रूप से समाज में युवाओं में एक जागरूकता की जरूरत है कि ऐसी फर्जी कंपनियों के झांसे में ना आए।
latest खबरों के लिए सब्सक्राइब करें हमारा यूट्यूब चैनल या फिर लॉग ऑन करें www.delhidarpantv.com। खबरों की कवरेज और विज्ञापनों के लिए संपर्क करें इस नंबर पर।